करें। चलिए, हिंदी का एक टॉपिक है क्रिया। वैसे तो आप लोग क्रिया बहुत सारा देखे ही हैं। बोलचाल के भाषा में दो क्रिया होता है, एक माई क्रिया, एक बाप क्रिया, ठीक है। लेकिन व्याकरण की भाषा में जाओगे तो भी ये कहता है कि अगर इसको लेकर के हम चलें कि रचना के दृष्टि से केवल दो ही क्रिया के रूप होते हैं, और एक को बोलते हैं सकर्मक और दूसरा को बोलते हैं अकर्मक। तो रचना के दृष्टि से दो क्रिया के भेद हैं, एक अकर्मक और दूसरा का नाम है सकर्मक। लेकिन क्रिया केवल दो ही रूपों से नहीं जानी जाती है। जब क्रिया का पूरा डिटेल हम लोग करने जाएंगे तो सकर्मक और अकर्मक के बाद क्रिया का जो अगला रूप होगा उसका नाम है द्विकर्मक। क्या कहते हैं? द्विकर्मक। इसके अलावा एक तो अंग्रेजी में जो पढ़ते हो इज एम आर, वो भी एक क्रिया का रूप है, उसे हम लोग सहायक क्रिया कहते हैं। उसके बाद आइए तो एक क्रिया का रूप और हम लोग <clears throat> देखेंगे जिसमें कहते हैं क्रियार्थक क्रिया या पूर्वकालिक क्रिया। पूर्वकालिक क्रिया, फिर पूर्वकालिक के अलावा क्रियार्थक क्रिया, क्रियार्थक क्रिया, और एक लास्ट में संयुक्त क्रिया। ना, क्रिया के रूप में हम लोग जाएंगे तो इतना क्रिया का हम लोगों को क्या करना है, निरीक्षण करना है। और जान करके तुम लोग को सुख भी होगा और दुख भी होगा कि संयुक्त क्रिया का ज्यादा तो नहीं, ग्यारह भेद होता है। कितना भेद होता है? हाँ, डरा नहीं रहे हैं लेकिन वो आनंद देगा। आगे बढ़ते हैं तो क्रिया से थोड़ा थोड़ा परिचय तुम लोगों को करा दे, ठीक ना। शुरुआत करते हैं अकर्मक। अकर्मक क्रिया का मतलब होता है कि <clears throat> जिसमें कर्म न हो। जैसे वह खाता है तो वह क्या है?
सर्वनाम है, ठीक है। और खाना क्या है? क्रिया। तो इसमें एक संज्ञा था जो कि कर्ता था, कर्ता मतलब जो काम को करता, वह खाता है। तो खाने का काम कौन कर रहा है? वह। तो वह को हम लोग बोलेंगे कर्ता और खाना को बोलेंगे क्रिया। तो जिस वाक्य में केवल कर्ता और क्रिया हो उसे हम अकर्मक कहते हैं। अब इसमें जोड़ दिए वह रोटी खाता है, तो रोटी ही कर्म है, ये हो गया सकर्मक। मैं गिरा, ये अकर्मक है। मैं साइकिल से गिरा, सकर्मक है। वह नाचती है, वह टेबल पर नाचती है, ठीक है। तुम जाते हो, तुम घर जाते हो, ठीक है। तो ये अकर्मक सकर्मक की कहानी थी, जिसमें कर्ता और क्रिया के अलावा कोई तीसरा आदमी आ गया तो मान के चलो कि कर्मी है। उसका बाद द्विकर्मक, ठीक है, इसमें एक कर्म नहीं है, दो दो कर्म है। कैसे? अगर मैं बोला मैं पढ़ाता हूं, ये क्या है? अकर्मक, ठीक ना। देखो जैसे मैं बताया कि मैं पढ़ाता हूं, ठीक ना, तो मैं क्या है? करता है, और पढ़ाना क्या है? क्रिया है। अब एक लाइन हम आगे बढ़ गए, आप लोग ना गुस्साइए तब, लेकिन मैं हिंदी पढ़ाता हूं, पढ़ाता हूं, तो इसमें कर्ता और क्रिया तो आप पहले ही से जानते हैं। ए वाला इंसान क्या है? हिंदी, ये हो गया कर्म, हो गया ना। अब एक लाइन और आगे नहीं गुस्साओगे तो बोले, बोले ऐसे बोलेगा जी, है छोड़ो। मैं छात्रों को हिंदी पढ़ाता हूं, अब इसमें क्या हो गया खेल? इसमें एक कर्म आ गया छात्र, एक ठो कर्म आ गया हिंदी, तो जिसमें दो गो कर्म हो उसको क्या बोलेंगे? ठीक है, बच्चा पीता है, अकर्मक है ना, इसमें यही ना हम लोग देखेंगे। ये वाला क्या है? अकर्मक। ये वाला हो गया सकर्मक, और ये हो गया द्विकर्मक। मैं पढ़ाता हूं अकर्मक, मैं हिंदी पढ़ाता हूं सकर्मक, मैं छात्रों को हिंदी पढ़ाता हूं द्विकर्मक। अब देखो एक और लिखें, इजाजत है? मैं बाल विकास पढ़ाकर हिंदी पढ़ाऊंगा। बताओ यहां क्या हो गया? ये पूर्वकालिक क्रिया हो गया कि मेरे पास एक काम है, इस काम को जब पूरा करूंगा तब दूसरा काम मैं बाल विकास पढ़ाने के बाद हिंदी पढ़ाऊंगा।
करूंगा।
एक इसका उदाहरण है पूर्वकालिक क्रिया का।
क्रिया।
ठीक है, जैसे लोग बोलते हैं ना मैं नहा कर खाऊंगा, तो ये क्रिया वो कर रहा है, नहा रहा है, जब कंप्लीट करेगा तब खाएगा। मैं खेल कर पढ़ूंगा, ये क्रिया पूरा करेगा तब, तो क्रिया के पहले क्रिया पूर्वकालिक क्रिया, तो चार गो क्रिया तो एक गो में आ गए, आ गए ना। ठीक है, अब देखो हिंदी पढ़ाना पढ़ाना मेरा जुनून है।
अब देखो, ये क्रियार्थक क्रिया है। जिस वाक्य में क्रिया आए लेकिन क्रिया का बोध ना करा, जैसे टहलना स्वास्थ्य के लिए अच्छी आदत है। अब बताओ इसमें कोई टहला नहीं ना? टहला, लेकिन टहलना क्या है? तो जहां क्रिया संज्ञा बन जाए उसे हम लोग क्रियार्थक क्रिया कहते हैं। ठीक है, जहां जैसे हमने कहा कि मैंने खाया तो खाना क्रिया हुआ ना। हिंदी पढ़ाना मेरा जुनून है, तो इसमें कहाँ पता चला कि मैंने हिंदी पढ़ाया? नहीं ना है। ठीक है, अपनी इच्छा व्यक्त किए हम। तो जब क्रिया काम ना करे और वह भाषण दे, डायलॉग दे, देश के लिए मरना अच्छा है, कहाँ मरे आप? मर गए, भाषण न दिए। ठीक है, तो यहां मरना क्रिया है लेकिन क्रिया हुआ नहीं हुआ। तुम जाओ तो तुम जा रही हो, क्रिया हो रहा है। तुम घर जाओ, ठीक है, तो ये भी यहां क्रिया कर्म के साथ हो रहा है। ठीक है, तुम अपनी दोस्त के साथ घर जाओ, दो गो आ गए, दो आदमी पर फल पड़ा है। ठीक है, तुम पढ़ के घर जाना, तो एक काम कर रही हो तब दूसरा काम तुमको भी पढ़ना चाहिए, ये भाषण हो गया। चारों क्रिया खत्म। माई बाप क्रिया पहले सही था, जीजा साली क्रिया भी ठीक है। चार क्रिया है, ये चार सहायक क्रिया कोई पढ़ाता है? सहायक क्रिया तो ई जे एम आर है। ठीक है, है, थे, था, थी, ठीक है, ये सब इंग्लिश का चक्कर है, हम लोग में सब कोई जरूरत नहीं है। तो यहां पर आ जाओ पहले पेज पर, सकर्मक समझ गए, अकर्मक समझ गए, द्विकर्मक समझ गए, सहायक को समझने की जरूरत नहीं है, पूर्वकालिक समझ गए, क्रियार्थक समझ गए, इसको तो दिल थाम के रोक लीजिए क्योंकि इसमें बहुत सारा संयुक्त मतलब कुछ नहीं है, जहां दो क्रिया एक साथ है। ठीक है, संयुक्त मतलब ज्वाइंट। ठीक है, तो यहां बाकी में दो ठो कर्म आए थे तो द्विकर्मक हुआ था, तो दो ठो क्रिया तो हो रहा है। बारिश हो रही है, बारिश हो रही है, ये दो क्रिया। ठीक है, कभी मेरी गली भी आया जाया करो, या आना और दो क्रिया ज्वाइंट नहीं है।
ये सब संयुक्त क्रिया है, लेकिन उसमें ग्यारह ठो भेद है, तो अभी क्यों हम लाए? पहाड़ के साथ पहाड़ के बाबू भी तो लाना है, इसीलिए अब एक एक करके लिखा जाए तो आपको लिखने बाद समय बात समझ में आ जानी चाहिए, आ जाएगी ना? है कि हमको क्रिया का भेद ही चुनने के लिए देगा, कोई एक वाक्य देगा और बोलेगा कि ये वाक्य बताइए कि कौन सा क्रिया का उदाहरण है, और लास्ट में तुम लोग को जाते जाते पांच छह ऐसे उदाहरण बताएंगे जहां तुम लोग का बुद्धि का फ्राई हो सके, ठीक है, मतलब तुम्हारे कैलकुलेशन से वो बाहर का चीज, ठीक है, लेकिन एग्जाम का वो फेवरेट प्लेस होता है। कुछ ऐसे जगह बने हुए, जैसे कैसे सर्वनाम पढ़ा, वहां पढ़ा रहे थे तुम लोग को, उसमें बोले कि आप भला तो जग भला, आपको याद है तो आपका निजवाचक सर्वनाम यही पूछे, ठीक है। वैसे ही यहाँ भी है, ठीक ना, आप ऐसे चीज पूछ सकते हो, जैसे चार आदमी का सिर देख रहे हो, हम बोले उसका सिर खुजलाता है, काहे खुजलाता है मत सोचो, ढील है कि जेवर है कि पैसा है, लेकिन उसका सिर खुजलाता है, ये सकर्मक है कि अकर्मक है? सकर्मक है कि अकर्मक है? काहे हम चुप हैं इसलिए अकर्मक है। उसका सिर खुजलाता है, ये सकर्मक है कि अकर्मक है? सकर्मक है, इसी को बताना है कि अकर्मक है। कैसे? यहां हमने क्या कहा, उसका सिर, तो ये के हुआ कि एक वो न हुआ, करते न हुआ, क्या खजुला रहा है, ठीक है। तो उसका सिर जो है सो केवल पद है और खुजलाना क्रिया है। अगर यही वाक्य को हम बदल दे, वह अपना सिर खुजला रही है, तो ऐसा सकर्मक हो जाए, ठीक है। हम जान रहे क्या कहाँ गाड़ी पंचर होता है, ठीक है, इसीलिए उसका सिर खुजलाता है यह कर्मक है, सकर्मक नहीं है। चलिए आइए, अब आपका नसीब में ही है कि एक एक करके सबका परिभाषा और नोट डाउन करिए। लिखिए क्रिया, किसी काम का करना या होना क्रिया कहलाता है। किसी काम का करना या होना क्रिया कहलाता है।
काम को करना या होना क्या कहलाएगा जी? क्रिया कहलाएगा। इतना बार में लिखा है जी, बहुत इसका ना खड़ा। किसी काम का करना या होना क्रिया कहलाता है। लिखिए, प्रत्येक क्रिया, अगला पॉइंट, प्रत्येक क्रिया में मूल धातु पद होता है। प्रत्येक क्रिया में मूल धातु पद होता है, मूल धातु पद होता है। जैसे जैसे पढ़ना में पढ़, लिखना में लिख, ठीक है। आपको हम पहले भी पता है कि मूल धातु का क्या विशेषता होता है, ठीक है, कि पद जो मूल धातु होता है वो हमेशा स्थिर रहेगा, ठीक ना। कैसे स्थिर रहेगा? तो अभी हम लोगों ने देखा कि अगर पढ़ना में हम पढ़ एक मूल धातु है तो इसे कई प्रकार के शब्द बना सकते हैं। जैसे एक लिखवाए पढ़ना, पढ़ता, पढ़ते, पढ़ाना, है ना। तो सब में पढ़ क्या है? कॉमन है, यानी मूल धातु जो होता है वो स्थिर प्रवृत्ति का होता है, उसमें कोई बदलाव, हम उससे उसमें प्रत्यय जोड़ करके उसका अलग अलग उच्चारण कर सकते हैं या उसका रूपांतरण कर सकते हैं। ये हम लोग इसमें देख रहे हैं, राइट। अगला पॉइंट में लिखिए, रचना की दृष्टि से क्रिया के दो ही भेद होते हैं। रचना के दृष्टि से दृष्टि से क्रिया के दो भेद हैं, दो भेद हैं। एक तरफ लिखो अकर्मक ठीक है, इसमें अकर्मक में लिखो कर्म नहीं होता, और दूसरा सकर्मक, इसका मतलब हुआ कर्म होता है। उदाहरण में जाएंगे, एक नंबर, ठीक है, लिखिए यहां, सुलोचना लिखती है। सुलोचना लिखती है, यह कर्मक है, लेकिन अगर हम लोग लिखेंगे सुलोचना पत्र लिखती है, क्या लिखती है? पत्र लिखती है। तो यहां पर पत्र क्या है? कर्म है ना। लिखिए वह खाया, सकर्मक में लिखिए वह आम खाया। लिखिए पुष्पा गई, इसी का सकर्मक बनाइए, पुष्पा घर गई। इधर लिखिए लड़के खेलते हैं, इधर लिखिए लड़के क्या खेलते हैं? लड़के कबड्डी खेलते हैं, लड़के कबड्डी खेलते हैं। तो आपको सकर्मक और अकर्मक का भेद समझ में आ गया। नीचे लिखिए द्विकर्मक, द्विकर्मक। देखो जिस वाक्य में, जिस वाक्य में एक कर्ता, एक क्रिया और दो कर्म हो, दो कर्म हो, द्विकर्मक कहलाता है, द्विकर्मक कहलाता है। इसे लिखो उदाहरण, मैं पढ़ाता हूं, मैं पढ़ाता हूं, अभी बताया ना जी क्या है, ये अकर्मक है, ठीक है। दूसरा, मैं हिंदी पढ़ाता हूं, ये क्या है, ठीक है, ये हो गया सकर्मक। फिर लिखिए, मैं छात्रों को हिंदी पढ़ाता हूं, ये हो गया द्विकर्मक, मतलब कि इसमें एक कर्म था हिंदी, इसमें दो कर्म हो गया हिंदी और छात्र। इसका एक और उदाहरण लिखो, मां पिलाती है, मां पिलाती है, ये क्या है, अकर्मक है। फिर लिखिए, मां दूध पिलाती है, मां दूध पिलाती है, ये क्या हो गया, ये सकर्मक हो गया, दूध को अंडरलाइन कर लीजिए। फिर लिखिए, मां बच्चों को दूध पिलाती है, मां बच्चों को दूध पिलाती है, मां बच्चों को दूध पिलाती है, हो गया, ठीक है। तो मां बच्चों को दूध पिलाती है, ये क्या है, द्विकर्मक हो गया। क्लियर? यहां तो फंसने वाला कोई चीज। अब इसके नीचे लिखिएगा आप लोग कि सकर्मक एवं अकर्मक क्रिया के जटिल उदाहरण, सकर्मक एवं अकर्मक क्रिया के जटिल उदाहरण।
पहले हम सोचे थे कि तुम लोग को दो कॉलम बना के बताएं, लेकिन अब मेरा इरादा बदल गया और अब हम सोच रहे हैं कि हम ऊपर नीचे लिखें। नंबर एक, अब देखो बताना जरा, बूंद बूंद से घड़ा भरता है, ये सकर्मक है ये अकर्मक है? लिख लो, कहे जा रही है पीछू आ गई तो। बूंद बूंद से घड़ा भरता है, ये सकर्मक है कि अकर्मक है? सकर्मक। गलत तो होना ही था। इसमें कर्ता और कर्म कहाँ अलग अलग है? है कोई कर्ता? घड़ा कौन भर रहा है? तो जब कर्ते गायब हो गया, बात समझ में आ गई? देखो यहां हमेशा ध्यान रखना है, ठीक है, कि कर्ता और कर्म में जब दोनों रहेंगे तभी कोई कर्म का प्रमुखता आएगा, ठीक है। जैसे कर्म में कोई जरूरी नहीं है कि आदमी हो, केवल कर्ता नहीं है, केवल कर्म है, तो भी वो अकर्मक रहेगा। जैसे इसका एग्जाम्पल ऐसे समझ लो ना, केला खाया जाता है, केला खाया जाता है, इसमें केला कर्ता तो नहीं है, लेकिन कर्म जरूर है, लेकिन यह कर्म नहीं काउंट होगा। ये अकर्मक का ही उदाहरण होगा। अकर्मक के लिए कर्ता और कर्म का होना कंपलसरी।
ठीक है? अब देखो, मैं खाया मैं खाया, ये भी अकर्मक है, क्योंकि इसमें कर्ता और क्रिया है, कर्म नहीं है। केला खाया जाता है, इसमें कर्म और क्रिया है, इसीलिए अकर्मक है। ठीक है? और वही बोलते हैं कि मैं केला खाती हूँ तो ऐसा कर्मक हो जाता। तो एक बात जहाँ सबसे ज़्यादा हिडन क्वेश्चन डूबा हुआ है, वहाँ याद रखना है कि अकर्मक के लिए कर्ता अकर्मक से सकर्मक जाने के लिए कोई वाक्य सकर्मक तभी हो सकती है जब इसमें कर्ता प्लस कर्म दोनों मौजूद। अगर दोनों में से कोई सिंगल है, अकेले है, वो कर्मे है, फिर भी सकर्मक नहीं है। रोटी गिरी, रोटी तो रोटी तो करता नहीं ना है, कर्म है, लेकिन उस कर्म का कोई वैल्यू नहीं है जिसका करता नहीं। बात को? तो रोटी गिर रही, पंखा टूटा, चला, ठीक है। इसमें क्या है, कर्ता नहीं है, इन कर्म है, लेकिन उदाहरण किसका होगा? अकर्मक का होगा। गया? इसीलिए उसका सिर खुजलाता है, ठीक है। तो एक कुछ उदाहरण है, अगर नहीं भी समझ लो तो दो चार याद रखना, जैसे बूंद बूंद घड़ा भरता है। अब तुम लोग का दिमाग चलेगा बूंद बूंद एक, भरना दो, घड़ा तेल, सकर्मक। लेकिन ये तो देख ही नहीं रहो कि इसमें करता कहाँ है, भर कौन रहा है। मैं घड़ा भरता हूं, इससे कर्म वही बात लिख लीजिए ना। बूंद बूंद घड़ा भरता है क्या है? अकर्मक है। क्यों अकर्मक है? क्योंकि इसमें कर्म तो है लेकिन कर्ता नहीं है। अगर इसका सकर्मक बनाना है तो लिख दो, मैं घड़ा भरता हूं, ये क्या हो जाएगा?
क्या नाम है तेरा? मंजू। लिखो, मंजू लजा रही है, मंजू लजा रही है। ये अकर्मक है कि सकर्मक है?
सकर्मक करता है ना सकर्मक सकर्मक होगा कर्ता
मंजू लजा रही है क्यों पता नहीं। अब देखो यहाँ मंजू एक पद है, लजा रहा या लजा रही, ये दो क्रिया है। अगर हम अलग अलग भी कर दें कि लजाना और रहना, तो दो क्रिया है। हम कहाँ बताए कि जहां दो क्रिया आ जाए वहां सकर्मक हो जाएगा।
क्रिया
सकर्मक को होने के लिए तो हम एक कंडीशन रखें कि कर्ता और कर्म दोनों, लेकिन हम ही कहाँ लिखे कि अगर दो क्रिया भी आ जाए, हमार क्रिया तो आर क्रिया, तो का सकर्मक हो जाएगा।
विकर्मक
ठीक है, तो ये अकर्मक है। क्यों अकर्मक है? क्योंकि इसमें एक कर्ता और दो क्रिया है लेकिन कर्म नहीं। तो सकर्मक होने के लिए आपको सबसे जरूरी क्या है? एक कर्ता और एक कर्म दोनों का होना कंपलसरी है। ठीक है, वह कूदा, वह कूदा क्या है? अकर्मक। वह छत से कूदा, वह छत से कूद जाता है। कैसे तू कर्मक हुए? दो क्रिया है, वो भी सकर्मक है ना रह गया जी। हम तो बोल रहे हैं कि दो क्रिया होने से कोई फर्क नहीं रहेगा। ठीक है, दो कर्म हो जाए कुछ बिगड़ने वाला नहीं है, दो कर्ता हो जाए कुछ बिगड़ने वाला नहीं है। सकर्मक बनाना है तो हमें एक कर्ता और एक कर्म का होना, जहां दोनों नहीं है वो या तो अकर्मक है या कुछ और है। हो गया ना? चलो, लिखो, उसका सिर खुजलाता है, पता नहीं क्या रखा है, उसका सिर खुजलाता है। यहां देखो तुम लोग गलती क्या किए, यहां उसका को अलग कर दिया और सिर को अलग कर दिया, और उसका को तुम लोग कर्ता समझ ले रही है, लेकिन उसका अलग नहीं है, वो तो हम बता रहे उसका सिर, तो उसका सिर एक साथ है, वह कर नहीं रही है। जब हम बोलेंगे वह अपना सिर खुजलाती है तो उसका के बदले में वह अपना आ गया, तो अपना सिर हो गया कर्म, वह हो गई कर्ता, और खुजलाना हो गया क्रिया, तो कर्ता कर्म क्रिया आ गया तो हो गया सकर्मक, ठीक ना। तो इस ए, लिखो उसका सिर खुजलाता है, यह कर्मक है। वह अपना सिर खुजलाता है, ये क्या होगा? सकर्मक होगा। अब आगे लिखो, पूर्वकालिक क्रिया, पूर्वकालिक क्रिया लिखो, जब कर्ता, जब कर्ता एक कार्य को पूर्ण करने के बाद, जब कर्ता एक कार्य को पूर्ण करने के बाद दूसरी क्रिया में लग जाता है, लग जाता है तो उसे पूर्वकालिक क्रिया कहते हैं, तो उसे पूर्वकालिक क्रिया कहते हैं। हो गया। अब देखिए जो पूर्वकालिक क्रिया मैं बता रहा हूं, एक कार्य पूर्ण कर कर दूसरे में लगना, यही ना बताया है। तो लिखो, मैं नहाकर, नहाकर खाऊंगा। बोलते हैं ना किसी को जाके चलिए खा लीजिए, आने दो पहले। अभी देखो कुछ लोग ऐसे हैं कि बिना खैले नहाने ही नहीं जाते हैं।
कबीरदास की उल्टी बानी, बरसे कंबल भींगे पानी। चलता है। कबीरदास इतना विद्वान व्यक्ति थे, इनका एगो बेटा पैदा हुआ कमाल, ठीक है। वो क्या किया बैठ करके, कबीर जितना अच्छा दोहा बनाए थे ना, सबको उलटता था। जैसे कबीर कहे कि कल करो सो आज करो, आज करो सो अब, पल में प्रलय होगी बहुरी करोगे कब। मतलब जो काम कल करना है वो आज ही कर लो, जो आज करना है वो अभी तुरंत कर लो। पल में प्रलय, जिंदगी क्षण भंगुर है, कब क्या हो जाए। तुम सोच रहे हो कि कल खूब मन से पढ़ेंगे और कल ही तुमको बुखार आ जाए तब, ठीक है। कल तुम सोचे हो कि एकदम बढ़िया बढ़िया राइटिंग से लिखना है, वही दिन आंख आ जाए तब, भाई कल कौन जानता है, ठीक है। तो पल में जिंदगी क्षण भंगुर है, जो भी करना है वो अभी तुरंत ही कहा, आज करो सो कल करो, कल करो सो परसों, घबराने की क्या बात है यारों, अभी पड़ी है बरसों। उसने कहा कि जो आज करना है वो तुम कल कर, जो कल करना है उसको परसों दिन होगा। घबराने की क्या बात है, कल मर रहे हैं, अभी मर रहे हैं, ये पूरा जीवन पड़ा हुआ है, साठ साल तक करेंगे ना। तुम इतना सोच रही है क्या, इस सोच रही कि हमरे लिए था वो। दूसरा लिखो, मैं पढ़कर खेलूंगा। हो गया। चलो अगला उदाहरण लिखो। अगला उदाहरण है क्रियार्थक क्रिया। क्या दिए थे? क्रियार्थक क्रिया। अब लिखना है, जिस वाक्य में क्रिया, जिस वाक्य में क्रिया कार्य पूर्ण करने की जगह संज्ञा भाव में आए, आए उसे क्रियार्थक क्रिया कहते हैं। मतलब क्रिया का प्रयोग संज्ञा की तरह हो, संज्ञा की तरह हो, बिना उदाहरण के समझ में नहीं आया हो। नंबर एक, देश के लिए मरना, देश के लिए मरना अच्छा है, अच्छा होता है। अब इस वाक्य में जरा हमको बताइए, मरना से किसी काम को करना या पूरा होने का बोध होता है? नहीं होता है। भाषण के लिए आया है, उठो नौजवानों मर मिटो देश के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ जो मर और मिटो ये क्या था? उपदेश मूलक में है, संज्ञात्मक भाव में है, इसीलिए यहाँ पर इसे हम लोग क्या बोलते हैं?
क्रिया
क्रियार्थक क्रिया है। दूसरा, टहलना, टहलना किसके लिए? स्वास्थ्य के लिए हानि कारक है। देखने दो कि यह जिंदा है कि सब मर गया है। टहलना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। लिख लिए? क्या लिखे? हाँ, लाभदायक है। अब इस वाक्य में जो क्रिया का बोध करा रहा है वो आदमी कौन है? लेकिन कोई व्यक्ति टहल रहा है नहीं, इससे कोई काम होने का पता चल रहा है, कोई कार्य पूर्ण हुआ नहीं, खाली दूसरा के भाषण दिए और अपने रजाई में चाप के सो गए। बेटा उठा, उठो उठो, टहलो, सुबह सुबह बहुत अच्छा होता है। अब मम्मी कह करके रजाई तन ले। ठीक है? पर उपदेश कुशल बहु तेरे, उपदेश हमेशा दूसरों के लिए पढ़ो पढ़ो, बहुत अच्छा पढ़ो, ये सब बोलते हैं। ठीक है, इसलिए आजकल का बच्चा भी हाइब्रिड है, बोलता मम्मी तुम कब पढ़ी थी? मम्मी कहती है कि तुम्हारे पढ़ाने भी पढ़े थे, कम बड़ा बात है। बेटा हम लोग के जमाने में स्कूल नहीं होता था, सरासर झूठ। ठीक है, अपना कमजोरी को छुपाने के लिए आप जो है सो आइए बीच में क्या छोड़े, बात करते हैं संयुक्त क्रिया की। संयुक्त क्रिया, जिस वाक्य में दो क्रिया एक साथ हो, जिस वाक्य में दो क्रिया एक साथ हो, उसे क्या कहते हैं जी? ये भी लिखवाएँ, नहीं लिखिए। जिस वाक्य में दो क्रिया एक साथ हो, ठीक है, फिर इसके ग्यारह भेद हैं, ठीक है। देखो ग्यारहों को याद करने में तुम लोग को कोई तकलीफ नहीं होगा, ना पहचानने में होगा, इतना हमको पता है। जैसे एक बोध, एक होता है आरंभ बोधक, ठीक ना, तो आरंभ का मतलब काम का शुरू होना, तो जिसमें कर्ता के साथ दो ठो क्रिया तो हो, लेकिन काम को शुरू करने, जैसे पानी बरसने लगा, यहाँ बरसना भी है और लगना भी है, दो क्रिया तो है, लेकिन पानी बरसने लगा मतलब पानी बरसने की क्रिया आरंभ, तो ये आरंभ बोधक है, ठीक है। वह खा चुका है, यानी खाने की क्रिया पूरा हो गई है, ये समाप्ति बोधक हो गया। और खा चुका है तो खाना और चुकना दो क्रिया है ये। तो संयुक्त क्रिया के लिए पहला लाइन क्या चेक करना है, दो गो क्रिया हो, और फिर जो उसका भेद का लक्षण है उसे मैच करता हो, ठीक है। तो आइए लिखिए एक नंबर, आरंभ बोधक। पूरा लिखने का मन होता तो क्या लिखते, आरंभ बोधक संयुक्त क्रिया। आरंभ बोधक डैश देके लिखो, पानी बरसने लगा, पानी बरसने लगा, बच्चा पढ़ने लगा, है ना दो क्रिया जी। और बच्चा पढ़ने लगा मतलब पढ़ने का काम आरंभ कर लिया है। दूसरा समाप्ति बोधक, दूसरा समाप्ति बोधक, इसमें लिखिए वह खा चुका है, मैं लड़ाई कर चुकी हूं, इज्जत का बात है इसलिए नहीं बता रही हूं, मैं लड़ाई कर चुकी हूं, है ना जी। तो यहाँ करना और चुकना तो क्रिया है ना, और कर चुकी हूं मतलब कंप्लीट है, आ गए हैं ठोक पिटा के। देखिए अवकाश बोधक, तीसरा का नाम क्या है, अवकाश बोधक। अवकाश का मतलब होता है बीच में छुट्टी। सर एक घंटा का लंच ब्रेक मिलेगा, अवकाश हुआ ना कि ड्यूटी में थे, ड्यूटी में आगे भी रहेंगे, अभी के लिए चाहिए। तो ऐसा ही वाक्य खोज के लाइए, लिखा है वह मुश्किल से, मुश्किल से सो पाया है, वह मुश्किल से सो पाया है। तो यहाँ सोना और पाया दो क्रिया है, लेकिन मुश्किल से सो पाया है ये वाक्य क्या दिखा रहा है कि सोना था छह बजे, बीच में तड़प तड़प के रहा, एक घंटा बाद कैसू कल मिला तो उस बल से सो गया। यही ना हुआ, मतलब जिस टाइम उसको सोना था उस टाइम ने सो के थोड़ा बाद में सोया। अगला लिखिए अनुमति बोधक, अनुमति बोधक, प्लीज मुझे जाने दो, लिखो, हाँ कृपया मुझे जाने दो, मुझे भी थोड़ा बोलने दो, मुझे भी थोड़ा बोलने दो। इससे आगे लिखना चाहते हैं तो ब्रैकेट में लिख दीजिए, नहीं तो फिर सोच लेना। इससे अनुमति ना ले रहे हैं, कृपया मुझे जाने दो, तो मुझे जाने दो, तो अब मुझे जाने दो का मतलब जाना और देना, ठीक है, दो क्रिया है ना जी, लेकिन भाव क्या है अनुमति का, आरंभ लिखो ऐसे लिखो, नित्यता बोधक, नित्यता, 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 नित्यता को अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? कंटिन्यूअस बोलते हैं ना, तो कंटिन्यू कर दें, छोड़ दें, कर देना। हवा चल रही है, हवा चल रही है, पेड़ बढ़ता गया, बढ़ता गया। बात समझ में आ गया कि नहीं आया? आ गया ना, नित्यता है ना।
चलिए, नित्यता हवा चल रही है, किधर चल रही है नहीं, नहीं जानना है। हवा चल रही है। क्या नंबर तक पहुंचा जी? छ। आवश्यकता बोधक, आवश्यकता बोधक मतलब इसमें यह हुआ कि तुम नहीं हो तो काम नहीं होगा, हमें तुम्हारी जरूरत है। लिखना नहीं है, समझाने के लिए बोल रहे हैं, ठीक है। तो इसमें इस इससे हम लोग को क्या पता चला कि तुम नहीं रहोगे तो मेरा काम, तुम नहीं रहोगे तो मैं मर जाऊंगी, यही ना हुआ। तो इसी टाइप का वर्ड खोजिए, ये तो समझने के लिए था। रोटी मुझे ही बनानी पड़ती है, रोटी मुझे ही बनानी पड़ती है, समझ गए? बनाना और पढ़ना दो है ना, लेकिन वाक्य क्या दिखा रहा है कि अगर हम नहीं जाएंगे तो मेरे घर में रोटी, तो तुम्हारी जरूरत है, खाना मुझे ही बनाना पड़ता है, ठीक है। तो इसमें आवश्यकता का भाव। अगला पॉइंट सात नंबर, निश्चय बोधक। निश्चय मतलब एकदम काम हो गया, वह गिर गई, नो कंफ्यूजन, वह गिर गई, है ना। क्या? फिर लिखो निश्चय बोधक बाद इच्छा बोधक। इच्छा बोधक, कोई इच्छा है तो बोलो। मैं खाना चाहती हूं, मैं खाना चाहती हूं। सुनो जी, मुझे मंदिर जाना है।
तो क्या लिखना नहीं है तो क्या करना है? अब क्लास छोड़ के घर में बोलने जाइएगा अभी। जब हालत है। लेकिन ये बताओ कि एकरा में तू लिख तो ली, ये में दो क्रिया कहाँ है, तो काहे लिखी? सुनो जी मुझे मंदिर जाना है, ये कभी भी संयुक्त वाक्य होगा? हैं? दो क्रिया है इसमें, फिर काहे लिखे? जान रहे थे कि एकदम पक्का बोलेंगे तो लोग छापेंगे। काटो क्या है? मैं मंदिर में, मैं, हाँ आप लिखो, मैं मंदिर में जल चढ़ाना चाहती हूँ, है ना तुम्हारी इच्छा इसमें? और मंदिर में जल चढ़ाना भी है और चाहना भी है, दो क्रिया है ना। आंख बंद करके लिखता है। अभ्यास बोधक, अभ्यास बोधक नौ नंबर, अभ्यास बोधक लिखो। मैं खेला करता हूं, मैं खेला करता हूं। दूसरा वाला खेला नहीं समझ गए, ये वो खेला मतलब ड्रामा भी होता है, ठीक है। मैं खेला करता हूं मतलब बच्चा खेलने का अभ्यास, ठीक है। लिखिए मैं पढ़ा करता हूं, इसमें क्या हुआ, करता हूं मतलब बराबर करता हूं, ये अभ्यास बोधक है। शक्ति बोधक दस नंबर है ना जी, शक्ति बोधक। मैं तुम्हें मार सकती हूं, बच के रहना, मैं तुम्हें मार सकती हूं। मारना सकना दो है ना, और तुम्हारा पावर भी पता चल रहा है।
ठीक है? मैं चढ़ सकती हूँ। तो मंदिर वगैरह का नहीं रहता बड़ा सा तो लोग बोलते हैं ना कि तुम क्या जाएगी, नीचे रहो ना। हम आते हैं, तुम्हारा वाला लोटा भी दे दो, नहीं ढार का आ जाएँगे। तो दूसरा आदमी अपना शक्ति दिखाता है कि मैं भी चढ़ सकती हूँ। दो वाक्य दो वाक्य मतलब संयुक्त, अरे दो क्रिया मतलब संयुक्त क्रिया, क्लियर? और बाकी जो नाम है उसके अनुसार वाक्य होना चाहिए। फिर लिखो, पुनरुक्त संयुक्त क्रिया। पुनरुक्त संयुक्त क्रिया। क्या लिखिएगा? पुनरुक्त संयुक्त क्रिया मतलब जहाँ दो क्रिया आपस में सट सटा के आए, ठीक ना? डैश से जुड़ा हुआ हो ना? हाँ। लिखो, मैं तुम्हारी गली आया जाया करती हूँ, पड़ोसियों से मिलते जुलते रहना चाहिए। सही बात है नहीं? पड़ोसियों से मिलते जुलते रहना चाहिए। वह पढ़ा लिखा करता है, वह पढ़ा लिखा करता है। इसमें दो क्रिया आया है लेकिन आपस में सटा हुआ है, योजक चिन्ह से जुड़ा हुआ है, तो हम लोग इसको क्या बोलेंगे? चलो, ये तुम लोग का टॉपिक कंप्लीट हो चुका है। इसमें कल हम लोग आके पहला काम यही करेंगे, ठीक है, कि इसका 25-30 उदाहरण देंगे और आप लोग से पूछ पूछ करके उसको भरवा देंगे।